Hello friends, जय माता दी। Welcome to my channel. तो आज आए हम नई रेसिपी के साथ और आज हम बनाएंगे ककड़ी की सब्जी। अगर आपका फास्ट है, नवरात्रि का फास्ट है, तो आप ये वाली सब्जी बना के खा सकते हैं, क्योंकि हम नवरात्रि के लिए ही इसे बना रहे हैं विदाउट मसाला। और ये बहुत ही टेस्टी बनती है और उस जितनी टेस्टी ये खाने में होती है उससे इजी ये बनाने में होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पूरी वीडियो को देखने के लिए एंड तक हमारे साथ बने रहें। इसके लिए मैंने तीन से चार ककड़ी ली है फ्रेश, आप देख सकते हैं पतली वाली ली है, और दो बड़े टमाटर लिए जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, और चार से पाँच आलू लिए, इनको मैंने बॉईल कर लिया है, और दो हरी मिर्च लिए। ये देखिए, ये हम नवरात्रि स्पेशल बना रहे हैं क्योंकि नवरात्रि तो लहसुन प्याज नहीं है। अगर आप नॉर्मल बनाएंगे तो आप इसमें लहसुन प्याज भी डाल सकते हैं। तो चलिए पहले हम ककड़ी को काट लेते हैं। हम इस तरह से काट लेंगे पहले छोटे छोटे पीसों में। आप चाहे जैसे मर्जी काट सकते हैं, गोल भी काट सकते हैं। और अब हम इसके दो पीस कर लेंगे या फिर चार भी कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे काटना। ये देखिए इस तरह से, और इसी तरह से हमें सारी काटनी है। और ये सारी ककड़ी मैंने इस तरह से काट लिए लंबे साइज में। और इसके बाद हम आलू काटेंगे। आलू को भी हम बराबर पीस में काटेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा और पतला नहीं रखना है क्योंकि हम सूखी सब्जी बना रहे हैं, तो इसलिए मैंने बॉइल्ड आलू लिए हैं। आप चाहे तो फ्रेश आलू भी ले सकते हैं, कच्चा आलू। और ककड़ी और आलू दोनों कट चुके हैं और अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले कढ़ाई रख लेते हैं गैस पे, और कढ़ाई गर्म हो चुकी है तो अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डाले हैं। हो चुका है तो अब हम डालेंगे जीरा, साथ में डालेंगे हरी मिर्च, और यहाँ पे मैं डालूंगी थोड़ा सा आधी चम्मच के आसपास लाल मिर्ची, और साथ में ही डालूंगी टमाटर ताकि इसमें कलर काफ़ी अच्छा आए। और यहाँ पे हम डालेंगे नमक अपने स्वाद अनुसार, ताकि जो हमारे टमाटर है वो अच्छे से गल जाए। और इसको थोड़ा सा ढक देंगे एक से दो मिनट के लिए। और दो से तीन मिनट हो चुके हैं और देखिए टमाटर अच्छी तरह से पक गए हैं। इसको इस तरह से कर लेंगे थोड़ा सा और। पहले हम डालेंगे ककड़ी, इसको थोड़ी देर पकने देंगे।
और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो करेंगे और एक से दो मिनट तक पहले ककड़ी को हम पकने देंगे। इसके बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे। मैंने कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं किया है, बस नमक और रेड चिली पाउडर और ग्रीन चिली यूज़ करिए। अगर आप खाते हैं तो इसमें मसाले भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम नवरात्रि के लिए बना रहे हैं तो विदाउट मसाला बनाएंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हल्की हल्की हमारी ककड़ी ये पक चुकी है। तो अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। आप इसे कुट्टू के आटे की जो पूड़ियाँ होती है या पराठे उसके साथ खा सकते हैं व्रत में। और डिपेंड करता है आप व्रत में मसाले खाते हैं या नहीं, अगर खाते तो इसमें मसाले भी ऐड कर सकते हैं आप। और इसको फिर आप खुले में थोड़ा और पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए। और दो से तीन मिनट हमें और पकाने हैं, जब तक ये इस तरह से आप करके देखेंगे जो ककड़ी है वो इस तरह से कट ना जाए। अगर कट गई तो समझ गए आपकी ककड़ी अच्छी तरह से पक चुकी है। और इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो मसाला है वो आलू में भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। आप चाहे तो प्लेन ककड़ी की भी सब्जी बना सकते हैं, आलू अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अगर आलू डालते हैं तो इसे थोड़ा सा और इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। और दो मिनट के लिए मैं और इसे ढक दूंगी। ऑलमोस्ट दो मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया और गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। और देखिए सब्जी हो चुकी है हमारी रेडी। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नवरात्रि वाली सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है ककड़ी की, जिसे आप व्रत में खा सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही इजी बन जाती है। I hope friends आपको मेरी ये वाली रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें एंड शेयर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और कैसे लगी मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताएं।